Now student soil erosion. Soil erosion क्या होता है? ग्रेजुअल रिमूवल या वेयरिंग अर्थ सरफेस का, जो अर्थ की सॉइल सरफेस है उसका नेचुरल एजेंट, जैसे आपके विंड हो गई, बहुत ज़्यादा तेज़ी से विंड है, बहुत ज़्यादा तेज़ी से ना रनिंग वाटर आ गया, फ्लड आ गई, या अर्थक्वेक वगैरह आ गए आपके जैसे, है ना, या स्नोफॉल ज़्यादा हो गया, किसी जगह पे रेनफॉल ज़्यादा हो गया, उस कारण से जो आपके टॉप सॉइल है उसका बहना, उसका रिमूव होना, उसका वियर होना, है ना, आपका क्या कहलाता है? Soil इरोजन कहलाता है। Soil erosion is the gradual removal और wearing away of the earth soil surface by natural agent such as running water, wind, waves and snow. It take away the fertile top most soil. जो ऊपर की फर्टाइल सॉइल होती है उसको बहा के ले जाता है, जिससे इनफर्टिलिटी बढ़ जाती है और फिर प्लांट वगैरह, ट्री वगैरह वहाँ ग्रोथ नहीं कर पाते। कॉजेज़ क्या है, अब क्या क्या कारण है? डिफॉरेस्टेशन है, ओवर ग्रेजिंग है, प्लगिंग है, कल है ना, ओवर कल्टीवेशन है, फॉरेस्ट फायर है, ये सारे क्या फैक्टर्स हैं जो रिस्पॉन्सिबल हैं सॉइल इरोजन के लिए। अब देखो डिफॉरेस्टेशन हो जाएगा तो ट्री की जो रूट होती है ना, वो क्या करती है, सॉइल को बाँध के रखने में हेल्प करती है, बाइंड करने में हेल्प करती है। अब जब ट्री नहीं होंगे तो उनकी एंड एब्सेंस में क्या होगा, जो बाइंडिंग ऑफ द सॉइल होगी वो क्या होगी, प्रॉपर नहीं हो पाएगी, जिससे सॉइल कमज़ोर पड़ जाएगी। अब कमज़ोर है कोई चीज़, उस पर एकदम से अटैक कर दो तो क्या होगा, है ना, वो चीज़ तो ख़त्म हो जाएगी। तो ऐसे ही कमज़ोर सॉइल पे अगर एकदम से फ्लड आ गई, एकदम से ज़्यादा विंड बहते हुए आ गई, वहाँ पे बर्फ़बारी हो गई, अर्थक्वेक वगैरह आ गए, तो क्या होगा, वो जो सॉइल है वो इरोड हो जाएगी, है ना, वो आपके क्या हो जाएगी, वियर हो जाएगी, उसका ग्रेजुअल रिमूवल हो जाएगा। वही क्या कहला है ना, कहलाता है, सॉइल इरोजन कहलाता है। तो ये फैक्टर्स हैं जो सॉइल इरोजन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। In appropriate farming technique, proper way में, अप्रोप्रिएट वे में फार्मिंग नहीं कर रहे हैं, इन अप्रोप्रिएट वे में कर रहे हैं, अप्रोप्रिएट की जगह इन अप्रोप्रिएट वे में कर रहे हैं। इन अप्रोप्रिएट वे कैसा हो गया भाई, बहुत ज़्यादा प्लगिंग कर दी, बहुत ज़्यादा जोत दिया ज़मीन को, जितनी डेप्थ पे करना चाहिए था उससे ज़्यादा, दो से तीन गुना ज़्यादा डेप्थ पे कर डाला प्लगिंग, है ना। क्यों करी भाई, जिससे ज़्यादा ग्रोथ हो के हमारी जो क्रॉप है वो अच्छी ग्रो हो सके और ज़्यादा ग्रोथ मिले हमारी क्रॉप को। तो ये क्या हो गया, तो सेल्फिशनेस हो गई। इस कारण से क्या हो रहा है, सारे ऑर्गेनिज्म वगैरह हैं जो आपके सॉइल में जो आपको हेल्प कर रहे थे प्लांट वगैरह की ग्रोथ में, जो फर्टिलिटी बढ़ा रहे थे सॉइल की, वो भी रिमूव हो जाएँगे।
तो क्या होगा, जब वो रिमूव हो जाएँगे तो फर्टिलिटी कम हो जाएगी सॉइल की, और फिर सॉइल कैसी हो जाएगी, इनफर्टाइल। और इनफर्टाइल सॉइल तो क्या होती है, उसमें तो लूज बाइंडिंग होती है। अब लूज बाइंडिंग होगी तो फिर सॉइल इरोजन हो जाएगा। ठीक है, अब है प्रिवेंशन ऑफ सॉइल इरोजन, किस तरह से रोका जा सकता है। सबसे पहले अफॉरेस्टेशन, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाएँ। ठीक है, और पेड़ ज़्यादा लगाएँगे तो देखिए जो फ्लड्स वगैरह हैं वो भी नहीं आएँगी। क्यों? क्योंकि वो जो आपका रेनफॉल होगी वो आप उसकी जो रेट ऑफ फॉल होगा उसको कम कर देते हैं पेड़। जितने ज़्यादा घने पेड़ होते हैं ना उस जगह पे रेनफॉल का जो फॉल होता है, बारिश का बहन जो मतलब गिरना होता है, उसकी रेट ऑफ फ्लो धीरे हो जाती है और फिर पानी इतनी तेज़ी से आके फ्लो नहीं करता ज़मीन पे, है ना। तो फिर वो क्या होगा, जब ज़मीन पे आएगा धीरे से आएगा तो फिर धीरे से ही फ्लो के जाएगा, तो उसकी रनिंग स्पीड क्या होगी, थोड़ी कम हो जाएगी, जिससे सॉइल इरोजन बच जाएगा। फिर विंड भी जो ज़्यादा तेज़ी तेज़ी से नहीं बहेगी, और अगर बहेगी भी तो ट्रीज़ उसको रोक लेंगे और उससे सॉइल इरोजन बच जाएगा। ठीक है, तो force of wind and flowing water can reduce by growing cover crops, trees वगैरह को ग्रो, ग्रो करा दें, सबसे है ना बेस्ट यही है। A cover crop is grown to cover the land after harvesting the main crop. Cover crop prevent soil from being expose to wind and flowing water. ये हमारे फील्ड की बात कर रहा है, है ना। ये बोल रहा है कि हमारे जो क्रॉप्स ग्रो कर रहे हैं ना उसके आसपास को कवर करते हुए और भी क्रॉप ग्रो कर दें, मतलब प्रोटेक्शन के लिए, जिससे सॉइल फ्लो के नहीं जा सके। ठीक है, ये फील्ड के बेस पे बता रहा है, मैं आपको फॉरेस्ट के बेस पे बता रहा हूँ। अफॉरेस्टेशन करें, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाएँ। तो force of wind and water can also reduce by growing tree and shrubs on the boundary of the field. ये फील्ड के रिस्पेक्ट में एग्जांपल लेके आपको दे रहा है कि फील्ड की बाउंड्री पे आप बड़े-बड़े ट्री लगा सकते हैं, झाड़ियाँ लगा सकते हैं। Row of plant on the boundary of the field are known as shelter belt. इस तरह की जो आप ट्रीज वगैरह लगाते हैं बाउंड्री पे किसी फील्ड के, शेल्टर बेल्ट कहलाती है, मतलब प्रोटेक्ट करके रख रही है ये सॉइल को। प्रिवेंटिंग ओवर ग्रेजिंग, ओवर ग्रेजिंग रोकें। अफॉरेस्टेशन देखिए अभी जो आपको बोल रहा था, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे लगाएँ, जंगल को ज़्यादा डेवलप करें, है ना। और constructing river embankment, step farming, ये कुछ स्टेप हैं आपके सॉइल इरोजन को प्रिवेंट करने के, रोकने के। नाउ नेक्स्ट है सॉइल पॉल्यूशन। कंटेमिनेट होना, दूषित होना सॉइल का, ये कहलाता है सॉइल पॉल्यूशन। कैसे होता है? फर्टिलाइज़र का ज़्यादा उपयोग कर लिया फार्मर ने, ठीक है, उससे क्या होगा, अब सॉइल में फर्टिलाइज़र केमिकल्स मिल रहे हैं तो क्या होगा, कुछ समय बाद हार्ड होने लग जाएगी, इनफर्टिलिटी बढ़ने लग जाएगी सॉइल के अंदर से, तो ये सॉइल पॉल्यूशन कहलाएगा। क्योंकि उससे क्या होगा, ऑर्गेनिज्म वगैरह सब डेड हो जाएँगे, ह्यूमस कम हो जाएगा, इनफर्टिलिटी ज़्यादा हो जाएगी सॉइल के अंदर से, और हार्मफुल जो फैक्टर्स हैं वो ज़्यादा डेवलप हो जाएँगे सॉइल के अंदर। ठीक है, जो आपके लिए बेनिफिशियल फैक्टर थे वो तो सब खत्म हो गए।
तो इसलिए ऑर्गेनिक आपके मेन्योर का यूज़ में लेना चाहिए हमें, फर्टिलाइज़र्स वगैरह का ज़्यादा उपयोग नहीं लेना चाहिए। क्योंकि देखो जब ये फर्टिलाइज़र हमारे वाटर बॉडीज़ के अंदर जाएँगे बहते हुए, जिस पानी में हमने है ना देखो बेसिन्स वगैरह बनी हुई होती फील्ड में, उनके थ्रू पास में वाटर बॉडी उनमें जाके डिजॉल्व हो गए तो क्या होगा, वाटर बॉडी को भी तो कंटेमिनेट करते हैं। सॉइल पॉल्यूशन के साथ साथ वाटर पॉल्यूशन भी हो रहा है। तो soil pollution is the presence of unwanted substance in the soil that can harmful for all living being. जो हमें ज़रूरत नहीं है वो सब्सटेंस का प्रेजेंट रहना सॉइल में। वो कैसे आ रहे हैं, आप जो फर्टिलाइज़र वगैरह यूज़ में ले रहे हो, केमिकल्स वगैरह जो आप है ना सॉइल में डाल रहे हो। कॉजेज ऑफ सॉइल पॉल्यूशन क्या क्या कारण है देखो, solid waste, human excreta, human waste जिसको बोलते हैं, fruits and vegetable peels, plastics, plastic देखो सबसे मेजर रिस्पॉन्सिबल, मेटल ऑब्जेक्ट हम ऐसे ही फेंक देते हैं जगह जगह है ना, तो इस कारण से सॉइल पॉल्यूशन हो रहा है। Excess use of chemical such as fertilizer, pesticide, insecticide छिड़क रहे हैं है ना, पेस्टिसाइड छिड़क रहे हैं बहुत ज़्यादा खेतों में, सॉइल ये नहीं पता कि सॉइल क्या हो रही है, पॉल्यूट होती जा रही है। एसिड रेन, अब हमारे आसपास हमने देखा है पेड़ पौधे हैं ही नहीं, डिफॉरेस्टेशन कर दिया है, है ना। आजकल तो हम देख रहे हैं अभी तो स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के नाम पे और भी बहुत सारे यही हो रहा है, जगह जगह इतने अच्छे अच्छे पेड़ थे, बड़े बड़े पेड़, कितने पुराने पेड़ थे, उन सबको काटा जा रहा है। तो अब काट रहे हैं पेड़ पौधे, अब पेड़ पौधे तो बचे ही नहीं, क्या होगा? जो हमारे व्हीकल्स वगैरह से, जो फैक्ट्रीज़ वगैरह से आपके जो है ना स्मोक्स वगैरह निकल रही है, जो पॉइजनस गैसेस निकल रही है, वो बढ़ते जा रही है एटमॉस्फेयर में, ठीक है, एटमॉस्फेयर में बढ़ रही है। अब वो जब हमारे रेन वाटर उससे डिजॉल्व होगा उनमें तो क्या बनाएगा, एसिडिक रेन बनाएगा। एसिडिक रेन जब आपकी आएगी सॉइल में जाएगी, केमिकल आपका नेचर बदल देगी सॉइल का, एसिडिक बना देगी सॉइल को, पॉल्यूट हो गई सॉइल, ठीक है। Untreated sewage sludge, human excreta, livestocks etcetera you है ना, ये सारे क्या करते हैं आपके, आपके जो सीवेज गंदगी आ रही है आपके, है ना, तो ये सारे आपके क्या करते हैं, सॉइल पॉल्यूशन करते हैं। तो इसको बचने के लिए आप क्या कर सकते हो, मेन्योर का यूज़ में ले सकते हो। तो मेन्योर बनाने के लिए आप जो आपके है ना वेजिटेबल वेस्ट्स वगैरह है इनसे बनाएं, ऐसा ना करें कि सीवेज वेस्ट को यूज़ में ले लें। अब सीवेज वेस्ट में तो आपके क्या क्या है, प्लास्टिक भी है, है ना, और ह्यूमन एक्सक्रीटा वगैरह भी है, कितनी गंदगी होती है, अगर उससे आप मेन्योर बनाओगे तो वो भी सॉइल पॉल्यूशन करेगी। तो मेन्योर भी आपको है ना सिर्फ वेजिटेबल वगैरह वेस्ट जो होता है या फ्रूट वेस्ट वगैरह होता है उसी से बनाना है, जो आपके सॉइल पॉल्यूशन ना करे।
अब है prevention of soil pollution. Soil pollution किस तरह से रोका जा सकता है? Decreasing the generation of waste. भाई वेस्ट जो हम लोग इधर उधर फेंक देते हैं, मेटल, प्लास्टिक वगैरह, इसको हमें कम से कम कराना है, हमको कम से कम फैलाना है। Compost improve the quality of soil, है ना, खाद बनाएँ, वेजिटेबल वेस्ट वगैरह है, इनकी फ्रूट्स वेस्ट वगैरह है, या आपके जो एंड में जैसे आप लोगों ने देखा होगा खेत जब आना पूरी से क्रॉप को काट दिया जाता है तो एंड में जो वेस्ट बचता है, हम फार्मर क्या करते हैं उसको जला देते हैं। उनको ये नहीं पता उससे सॉइल पॉल्यूशन हो रहा है, सॉइल ख़राब हो रही है। तो उनको जो बचता है ना एंड में जो उनका वेस्ट, उसको क्या करना चाहिए, उसको कंपोस्ट तैयार करने में, उसको मैन्योर तैयार कराने में उनको है ना यूज़ में लेना चाहिए। Loosen the soil and help air and water to move more freely. और थोड़ा है ना खेत को जोतना देखो ज़रूरी है, प्लगिंग करना भी ज़रूरी है, लूजन करना भी ज़रूरी है, लेकिन ज़्यादा डेप्थ पे नहीं, इतनी डेप्थ पे करो कि एरेशन हो सके और पानी आसानी से फ्लो हो सके उस सॉइल से, है ना। तो इससे क्या होगा, सॉइल पॉल्यूशन रुकेगा। और मिनरल का क्या होगा, ऊपर नीचे होंगे ना मिनरल्स, तो फर्टिलिटी बढ़ेगी। Farmers should be encourage to use bio fertiliser, जैविक खादों का ही प्रयोग में लें, जैविक पेस्टिसाइड है ना, जो पेस्टिसाइड इंसेक्टिसाइड और केमिकल फॉर्म में जो छिड़कते हैं वो नहीं करें, बायोलॉजिकल पेस्टिसाइड्स का यूज़ में लें, बायोलॉजिकल फर्टिलाइज़र यूज़ में लें। Preventing the use of harmful chemical, chemicals use में ना लें। Recycling and reusing waste not only help in reducing the felling of tree but also help in decreasing soil pollution. देखो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग देखते हैं बहुत पेपर वेस्ट करते हैं। अब पेपर किससे बन रहा है, ट्री से बन रहा है, बहुत सारे प्रोडक्ट बनते हैं ट्री से। हम क्या करते हैं, उनको वेस्ट करते हैं, हम उनको रिसाइकिल नहीं करते, रीयूज़ नहीं करते। अब उसके लिए हमें रीयूज़ नहीं करेंगे, रिसाइकिल नहीं करेंगे तो हमेशा नए प्रोडक्ट की ज़रूरत होगी। नए प्रोडक्ट के लिए हम क्या करेंगे, ट्री की चॉपिंग काट देंगे, ट्री को, जंगल ख़त्म कर देंगे, जंगल ख़त्म, सॉइल पॉल्यूशन बढ़ेगा, एयर पॉल्यूशन बढ़ेगा, वाटर पॉल्यूशन बढ़ेगा, है ना, पूरा एटमॉस्फेयर ही पॉल्यूट हो जाएगा। प्लांटेशन करें, अफॉरेस्टेशन जिसको बोलते हैं। Measure also need to taken to prevent over grazing, ज़्यादा ओवर ग्रेजिंग नहीं, ज़्यादा नहीं चरवाना है ना। अब ओवर क्रॉपिंग ये नहीं कि भाई खेत में है ना एक साल में एक या दो क्रॉप उगा लो, ऐसा नहीं हो कि चार पांच क्रॉप आप चाहो एक खेत से है ना, एक बार बार प्लगिंग करो, बार बार ये प्रोसेस करो पूरी जो भी आपको क्रॉप को ग्रो करने में लगता है, उससे भी क्या होता है सॉइल की फर्टिलिटी कम होती है, सॉइल पॉल्यूट हो जाती है, ठीक है। सो ये था लास्ट टॉपिक हमारे इस चैप्टर का। सो आई होप आपको जितने टॉपिक एक्सप्लेन किए हैं आपको समझ आए होंगे। अगर नहीं आए तो आप कमेंट सेक्शन में अपनी प्रॉब्लम पूछ सकते हैं। Thank you student, have a nice day.